मेश आज आपका दिन मध्य फल्दाई रहेगा ऐसा गणेशी कहते हैं आपका स्वास्थ्य नरम गरम रहे सकता है आप शारीरिक ठकान का अनुभव करेंगे संभव हो तो प्रवास डाल दें जिद्धीपन से दूर रहें व्रिशब गणेश जी कहते हैं कि आज आपका दिन मध्यम फल्दाई रहेगा आप किसी भी कारे को द्रण मनोबल एवं पूर्ण विश्वास के साथ कर पाएंगे पिता एवं पैत्रिक संपत्ति से लाब होने के योग हैं मिथुन आज का दिन आपके लिए अच्छा और लाबदाई होगा मित्र बंधू बांधवो एवं पडोसियों के साथ आपके संबंद अच्छे रहेंगे आर्थिक रूप से आज आप सजक रहेंगे करक आज का दिन मध्यम फलदाई है ऐसा गड़ेश्ची कहते हैं आज आपके मन में गलानी रहेगी जो भी कारे करेंगे उसमें आपको संतोष नहीं मिलेगा स्वास्ते अच्छा नहीं रहेगा दायाक में परिशानी होने की संभावना है सिंग आज आपका दिन शुप फलदाई होगा आप आत्म विश्वास से भरपूर रहेंगे हर कारे को द्रणिष्टई के साथ संपन कर पाएंगे सरकारे कारियों में तथा सरकार से लाब होगा पिता और बड़ों का सहयोग मिलेगा कन्या आपका दिन शारीरीक एममानसिक चंता के बोच तले दब कर बीतेगा आज किसी के साथ आपके एहम का टकराफ ना हो इसका विशेश ध्यान रखें कोट का चहरी में साफधानी रखें आकस्मिक धन खर्च होगा तुला गनेश जी के आशिर्वात से आपका आज का दिन शुक्फल दायक और लाप प्रद है मित्रों के साथ मिलना जुलना या परियटन होगा परिवार में आनंद का वातावरन रहेगा पोत्र और पत्नी से सुक संतोष अनुभव करेंगे गनेश जी कहते हैं कि आज ग्रहस्द जीवन की सार्थक्ता आपको समझ में आएगी घर में आनंद उल्लास का वातावरन रहेगा आपका हरे कारेय सफलता से पूरा होगा व्यापारियों को व्यापार में अच्छे अफसर मिलेंगे धनू गनेश जी आज आपको तबियत का ध्यान रखने के लिए कहते हैं काम करने में उच्सहा उमंग का अभाव रहेगा मन्चिंता से व्यग्र रहेगा संतानों की समस्या इसका कारण हो सकती है विवसाय और नौकरी में तकलीफ खड़ी होगी मकर नकरात्मक विचार हावी ना होने देने की गनेश जी सलहा देते हैं क्रोद को काबू में रखने से बहुत सी आफ़तों से बच चाएंगे भागीदारों के साथ संबंद खराब होगा अचानक प्रवास करने के सैयोग खड़े होंगे कुम गनेश जी की कृपा से आपका आज का दिन प्रसंता पूर्वक भीतेगा आपके आत्मविश्वास में वृत्ती होगी जिसके कारण कारे सफलता के लिए सरलता रहेगा स्वभाव में मौजीलापन आपको मन से स्तफूर्ती में रखेगा मेन मन के द्रणता और आत्मविश्वास आपका कारे सफल बनाएंगे परिवार में सुक्षान्ती और आनंद का वातावरण रहेगा गुस्से के कारण आपकी वाड़ी व्यवहार में उगरता ना आए इसका खयाल रखें